हेलो एब्रीबन कैसे हो सब्सक्राइब यो बहुत मस्टोगन स्वागत है आप कमारी चैनल एसन एडिटर पे तो आज में लेकर आओं कि आप अपनी फोटो का पर्सनल प्रिसेट कैसे बनाएं उसको अपने लाइट रूम में कभी भी किसी भी टाइम उसको किसी भी फोटो मे आपने पिंक किया या येलो कोई भी कलर किया एंड उसी को आपको उसी टाइप की फोटो एडिटिंग अगैन करनी है तो आप नहीं कर सकते क्योंकि आपको नहीं पता है कि लाइट रूम में मैंने लाइट को कितना सेट किया कलर को कितना सेट किया एक किसी को पता नहीं रह तो उसमें अगर आप पता भी रहेगा तो आप दू सरी फूटो को एडिट करोगे तो वकत लगता यह टाइम लगता तो उसको आपको करने के लिए के लिए एंड अच्छी सी didn кра bi ये वीडियो में लायओं की आप कम टम में वेस्ट Iran कैसे करें ऑके तो मैं इसमें लाइट रूम का आत को अपको करें अपना प्रीजेट खुद का कैसे क्रियेट करें हमस्ता के लिएนะ इन हे लिये क्लिए होकि तो मैंने उपन कर लिया है और best color grading करूंगा ओके, तो यहाँ पर मैंने इस photo को open कर लिया है और यहाँ पर light पर जाओंगा light पर जाने के बाद आपको इसकी मैं, इसकी highlight को कम करूँगा और इसकी shadow को भी कम करूँगा मैं और यहाँ पर contrast को increase कर दूँगा और यहां पर मैं इसके वाइट को इंक्रीज कर दूँगा, ओके, जिस्ट यहां पर इतना इंक्रीज किया, क्योंकि याइज एक कुछ एडिटिंग का बीट्वी नहीं है, मैं सिर्फ एक्जामपल के लिए थोड़ी बहुत इडिटिंग का इसमें कल लेता हूं, कलर पे गया, डाइट्व जाँगा, ग्रेण कलर पे, विकाज जो बेक्ड़रट है, वो ग्रीन कलर का है, तो ग्रीन को मैं इस तरीक से, डिक्रीज करूंगा, कुछ इतना, एंड पर इसको फूल इंक्रीज, ओके, से इतना रखखा, और इसके बाद इस वाले कलर को आया हुई, मैं कुछ इतना रखखूंगए इस तरीके से इनडे, इसके बाद इस तरह रखाएंगा और इसकी सेटुएशन को डिक्रीज कर दूगा और इसको डन कर दूगा इसके बाद जाओंगा मैं एफेक्ट पे ओके क्लियर्टी को इंक्रीज कर दूंगा डन हो चुका है तो मैंने आपको बताया था कि ये वीडियो एक फोटो डिटेंग का लिए नहीं है मैंने सिर्फ एक्जामपल के लिए इस फोटो को इतना एड़िट किया है इसका आप create preset कैसे वहाँ रहां है जैसा आप देख सकते हो यहां पर preset लिखा और यहां पर जाओनगा इस पर जानए के बाद आपको बहुत सारे option मिल जैंगे हाँ पर लिखा हो your यूर पर आपको कुछ इतना है इसमें आप इसके preset को आप add कर सकते हो ओके सो आपको just यहाँ पे three dot आपको देख रहे हैं इस पे आपको click कर देना है यहाँ पे copy setting and यहाँ पे create preset just आपको इस पे click कर देना है यहाँ पे आप अपना नाम जैसे डाल सकते हो जैसे मैंने इस बाले photo का background जो है उसको yellow रखा है मैंने तो यहाँ पे डाल दूँगा मैं yellow and हमारा preset बन चुका है जैसे कि आप देख सकते हो फोटो में मैंने इतनी editing की है and इसमें मैं कोई अगली photo का इसमें add कर लेता हूँ इस photo को add करने के बाद इसको add कर रहूँगा and वो हमारी light room में इसमें आ जाएगी आप जैसे मान लीजी ए फोटो आपने delete कर दी या clear कर दी अपना light room उसके वज़े से आपकी इस photo की जो setting से वो सब चली जाएगी ओके लेकिन preset बना रहेगा क्योंकि preset आपका जब तक आप light room को delete नहीं करोगे प्रिसेट आपका यहां पे बना रहेगा ओके यहां पे देख सकतो मैं preset जाओंगा and preset जाने के बाद yours पर झाने के बाद लिखा हुए याँब user preset जो मैंने मतलब user मैं हूँ यहां पे preset इस पर जाओंगा लिखा वो है balance बन के लिख किया किया है अब इसको आप चाहे तो और गोरा कर सकतो कुछ इतना ओके सो यहाँ पर आप अपनी फोटो में अपने एक बैस्ट एडिटिंग का प्री सेट बना सकतो कोई फोटो एडिटिंग आप टैम दे कर कर दें जिसमें ज्यादर ज्यादर टैम लगें बैस्ट उसमें सेटिंग्स कलर ग्रेटिंग सब उसमें अपलाई हो जाएगी ओके सुगाइस कैसी लगी वीडियो कमेंट में जरूर बता देना आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे इस्टेग्राम में मैसेश कर सकतो ओके सो दोस्तों मिलते अगले वीडियो में